नवस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे सुजलॉन एनरजी स्टॉक के बारे में अब दिखें दोस्तों सुजलॉन में बहुत बड़ी न्यूज हमें देखने को मिल देई है जो कि इन्वेस्टर के लिए एक बहुत ज़्यदा पॉजिटिव अपडेट यहां पे निकल के आ रहा है कमपनी की रेटिंग हमें नजर आई है रेजल्ट से पहले रेटिंग अपडेट आ चुका है और उसी के साथ साथ शेरोडिंग पैटर्स पी आ चुके अब यह जो पैटर्स है इसके साथ से यहां पर हमें दिख़रा है कि सुजलोन में बहुती ज़्यादा यहां पर जो है एफाई और डियाए वड़ों का योगदान जो है वो अभी के टाइम बन रहा है आज की दिन अगर आप देखेंगे तो यहां पर 2% की हमें तेजी देखने को मिली है लास्ट 5 टेज में यहां पर स्टॉक कॉंसलिडेट किया है वन मंत में 11% तक हमें स्टॉक रिकवर होते वे नजर आया है लो पॉंट से एंड 6 मंत की बात की जाए तो देखें 31% तक के रिटन्स हमें मिले है क्योंकि देखें लास्ट 6 मंत से श्टॉक नर्मली कंसलिडेट ही किया है अब यह चीजे हुई क्यों है क्योंकि श्टॉक आपका ASM में था सबसे अच्छी बात तो यह है दीकि सुजलान को बहुत सारे लोग स्लो बोल रहे है लेकिन दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि स्टॉक ASM में होने के बावजूद भी आपको लॉस में नहीं जाने दिया स्टॉक आपका ASM में था लास्ट 6 मंत से फिर भी यहाँ पर स्टॉक में हमें देखने को मिला कि स्टॉक जो है अच्छे खासे कंसॉल्डेसन हुआ है कई फिर ऐसे भी होते जो ASM में जाने के बाद गिरते हैं गिरने के बाद कंसॉल्डेट होते हैं लेकिन स्टॉक गिरा भी के टाइम हमें यहाँ पे मिल चुका है तो जैसे ही दिखें यहाँ अब यही है कि election के time में एक अच्छी rally बन सकती है तो वहाँ पे तो एक positive impact सुजलोन के उपर पड़े गाई लेकिन अब यही है कि हमें एक consultation का इंतजार था, consultation हो चुका है अब हमें इंतजार है company के अच्छे Q4 के result और अगर वो आ जाते हैं तो फिर यहाँ पे इस consultation के बाद एक बड़ी तेजी हमें सुजलोन में दिख सकती है जो कि अपने 60-70 के target हमें दिखा सकती है अब Q4 के result अच्छे आने की expectation जो हम रख रहेते जैसा हम बता रहे थे कि 200 करोड, 220 करोड का company profit कर सकती है तो वो आकड़े यहाँ पर जो है अभी के time सही साबित हो सकते है क्योंकि FI वालों का जो data निकल के आया है उससे यहाँ पर लग रहा है कि आने वाला जो future रहेगा सुजलोन का बहुत ही bright रहने वाला है तो सबसे पहले नॉर्मली अगर आज सुजलोन का data देखा जाए तो stock आपका open होता है 41 पर 41.70 का high लगाता है उसके बाद 40.70 का low लगाता है वोल्यूम की बात की जाए तो दीखे पर तक हमें उपर के range से गिरते वे नजर आया और इसी गिरावट में सुजलोन जो है फिर भी 2% हमें closing जो है वो plus में देखने को मिले तो ये एक अच्छी बात है सुजलोन में अब दीखे सुजलोन में चीजे क्या है कि सबसे पहले में आपको rating बताता हूँ कि rating का यहाँ पर क्या update निकल के आया है तो rating के दोस्तों अगर आंकडे देखे जाए rating में हमें देखने को मिल दा है कि जो crystal की rating है उसमें एक positive outlook देखने को मिला है यह positive outlook यहाँ पर हमें नजर आ रहा है सुजलोन में जो कि बहुत ही अच्छी बात है और यहाँ पर जो है March का data हमें Q4 की rating जो है वो देखने को मिल दाईए अब Q4 में इतनी अच्छी rating आईए यह हमारे लिए बहुत ही अच्छी बात है तो दिके rating से क्या होता है जिस company की rating अच्छी हो जाती है उसमें क्या FI and DA वलोकी जो holding से वो थोड़ी थोड़ी increase होना सुरू हो जाती है तो यह चीज़ पोजिटिव है दूसरी चीज़ दोस्त 28% था और यहाँ पर भी यह है और यहाँ पर भी same है तो quarter results में quarter for share holding patterns में promoter की holding तो कोई बदलाव आया नही है लेकिन अगर आप चेक करते हैं तो यहाँ पर बड़े players ने अपनी holding increase कर लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस console decision में इस गिरावट में आप तो भले ही बे 29% थी और अभी यहाँ पर बढ़के हो चुकिए 19% साड़े 19% लगपक 20% के आसपास तो अच्छी का से इन्होंने holding बढ़ा भी लिए और company minus से plus में भी आ चुकी है loss से profit में आ चुकी है और यह चीज में आपको 5 रुपे के price से बोल रहा था कि company loss से profit में आएगी public की holding कम होग 20% के आसपास पहुँच जाएगी अभी दिखें यहाँ पर अगर आप दिखेंगे तो जून में इनकी जो holding थी 7.64% जून में हो गई 7.79 सेप्टेंबर में हो गई 10.88 देसंबर में हो गई 17.83 और अभी मार्च में हो गई 19.53% तो continue यहाँ पर लाष्ट चार क्वाटर से continue य बहुत ही अच्छी बात है, DI वालों की बात की जाए तो इन्हों ने यहाँ पर volatility है high holdings, high volatility है इनमें holdings में 9.81 थी फिर इनों ने कम किया लेकिन इस बार क्या है, इस बार ये FI वालों ने भी increase किया है, DI वालों ने भी increase किया है, जो कि अच्छी बात है, public जैसे मैंने आपको बोला था, public की holding कम होगी, जैसे company profit करती जाएगी, public की holding कम होती जाएगी, क्योंकि public अच्छे share में नहीं रुकती है, जो company loss होती है, उनमें रुकती है, तो यहाँ पर अगर मैं बात करू, 72% public की holding थी, वो अभी गिर किर के यहाँ पर हो चुकिया, 60%, almost यहाँ पर 12% shares जो है य एक साल के अंदर अंदर बड़े players ने public से खरीद लिये, अब यह तो चलो normally company profit में आईए, चलो आगे यहाँ पर अच्छा profit और भी करती है, और उसी के सासाथ मुझे उम्मीद यह है कि जब इस stock का जो price है, 70, 80, 100 रुपे की range तक पहुँच जाएगा, तो public की holding जो है, वो 60 से आपकी 40 आ जाएगी, जब यह stock आने वाले समय में मानलो अच्छा return अच्छा growth करती है, और stock का price 150 पहुचता है, तो public की holding normally हमें 20-15% के आसपास देखने को मिली जाएगी, क्योंकि इतना कोई पर देखे, company overall अच्छे कैसे grow करी रही है, 2000-3000 करोड के आसपास sales down आ चुकी थी, लेकिन continue अभी अपनी sales जो है बढ़ा रहे हैं, और उसी के साथ साथ जो company loss में आ चुकी थी, company अभी के time यहाँ पे profit में आ चुकी है, Q4 के result अच्छे आने की उमीद है, क्योंकि overall यहाँ पे interest तो total zero होने ही वाला है, order income यहाँ पे अगर अच्छे आती है, and अभी के time company अगर ऐसा होता है, तो फिर एक अच्छी कासी rally भी बनेगी, जिसमें stock आपका 50 का level भी break करने की कोशिस करेगा, क्योंकि एक बड़ा consolidation तो already होई चुका है, और हमने यह देखा है कि जो भी company अच्छे ची company होती है, वो बड़े consolidation के बाद एक बड़ा breakout भी देती है, जैसे Tata Power आपका 2 सल consolidate किया, तो उसके बाद एक बड़ा breakout है, 400 प्लस भी हुआ, तो वही चीज़े यहाँ पर सुचलान में भी देखने को मिलेगी,